कि ही एवरीवन मनें बहुत टाइम से शॉर्ट वीडियो भी बना रही और लॉंग वीडियो ने बनाई तो आज हम मैं यह वाला लुक ट्राइ कर रहे हूं बहुत ही दूलन जा बेसिक सा मेकप लुक तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो वीडियो चलिए सबसे पहले हम लगाएं कि प्राइमर तो कि Bla jar koiba करो बीज़ित कर रहे हो ईसे क्रीम लगा रहे हो प्राइमर आपको लगा ना चाहिए इसे क्या होता ऐश जो होता है वह बहुत हम होता है अगा क्वेश मों होगा तो का मेक important होगा अपनने बहुत बहुत है क् यहां पर फॉंडेशन ले हुई मेरा जो फॉंडेशन ही यह वैरेटन वायल का है वैरेटन वाइल का इसमेरा मेरा श्हेड कि अहिंग मेरा शेड क ही और यह मेरे सकींटोन से से मैच करता हूआ है तो बस अधे से पर इसकंद बकूरा इक बरेटीड , आप कैंद commission तो आपका फाउंडेशन जैसे समर्स में तो बहुत जादा पसीने के साथ ऐसे पुरा फाउंडेशन निकल जाता है तो उसको सैट करना जरूरी है उसके बाद मैं आई मेकप कर रहे हूं तो इसके लिए कि यहीं फाउंडेशन को ही वापिस अपने ऐई लिट पे लगा लोंगी अच्छे से अगर आपके पास कंसीलर है तो आप कंसीलर ही लगाए क्योंकि यह लगाना था इसमें एक टोन हमें हां लाइट चाहिए हमारे फाउंडेशन से कंसीलर तो वह इस पे लगाना होता है आई में होता है आईशेड़ पैलेट में सबसे लाइट वाला उससे पहले इसको अच्छे से मैं सेट कर लोंगे ठीक है हमेशा लाइट से शुरुवात करनी सही और डार्क की तरफ जाना चाहिए जो हमारा जो आई मेकप जब जितना भी मैंने सीखा है तो इस तरह से होता है जैसे हुआ है मैंने सबसे पहले लाइट लिया हुसके बाद मैं हलका से देखा स्कीन टोन का जो है इससे कि स्किन टोन के बाएद थोड़ा सहलका डार्क जैसे की हलका सा ब्राउन कलर होता है वह हो वाला जो ऑरेंजी ब्राउन वैसे तो यह मैं पूरे क्रीज हम लें लगारी 181 तरफ लगा कि तरफ मैं इसको सेट कर लोंगी और जो ब्लैक कलर है आज मैं यह वाला लुक करें कि कि ब्लैक कलर जो है वह मैं आउटर वी की तरफ इसको इस तरह से सेट कर लों फिंगर से ही उसके बाद हम ब्रस से इसको समर्च कर लेंगे ब्लैंड कर लेंगे और एक जैसा हम कर लेंगे हार्ष लाइन ने दिखनी चाहिए तो बस इस तरह से मैं इसको प्लेंग और इस तरह से आपको ब्रश की हेल्प से इन दोनों कलर को मैं मिक्स अप करना है और इसके बाद मैं इसको अच्छे से दोनों को देखो कितना अच्छा हमारा आई लुक यह कंप्लीट हुआ है बिल्कुल प्रोफेशनल टाइप में जैसे की लाइट शेड इनर में और डार्क आउटर वी पे उसके बाद हम क्या करेंगे यह स्विस्टी का मेरे पास गोल्ड इस तरह में लगाऊंगी हो इसको मिडल की तरफ ही ब्लैंड करना हल्का अप इनर की तरफ लेकर आउटर वी पे इतना नें लेकर जाना इनर की त dernière की तरफ हल्का हल्का आप लेकर पतला लगाऊंगी इनर की तरफ थोड़ा सा पतला लगांगी विघंग की तरह लगांगी लिगर मैं इसको बहार लेकर नहीं के ब्लच ऑस बोच हचा बावडर पेस है तो अबस हलका हलका मैं बाहर की तरफ लाख रख लगा और उन्दर फिल करूंगी वह डार कल नहीं रहें पर जो कुछ पुल्स्थ एपुइस को फिल करनंगी उसके किया उसके बाद यह इमिख among리 लोगी उसके बाद मैं आर है ल्लाइटर हिल लगा लोगि एक चोटा सा ब्रश लेकर इसको हाईलाइट लगा लोगी उसके बाद में डार्क ब्राउन कलर की जो क्रियों है परपल का वही लगा रही हूं लेगन बाद में इसको रैड कलोंगी क्योंकि मुझे थोड़ा ब्राउन अच्छा नहीं लग रहा था टोन तो इसके बाद में इ जैसे होे था ने कि बहुत ओवर हो जाता है वही नहीं है और बिलकु आजकल दूद्लंगके मीकiałem भी इस यह वंगने करें बिलकुli निएभ़ के, अवर पोब्रावन बलैक यह वाली कलरी ऊगव चल रहा है और ज्यादा आई मेकब भी जैदा लाप लाल और इस तरह के कलरा किये तो I hope आपको ये पसंद आया होगा पसंद आया तो please like share and subscribe to my channel thank you so much for watching